सर, रंधावा ने जो पार्टी की बैठक हुई बिरला ऑडिटोरियम में, उसमें कड़े शब्दों में कहा है कि मैं जो कह रहा हूं वही आलाकमान कह रहा है। इसी बीच डोटासरा का बयान है कि dhunva nukal denge. पायलट ने खेतड़ी की सभा में जो शब्द कहे वही उन्होंने दोहराए, लेकिन निगाहें कहीं निशाना कहीं जैसा लगा कि वे बीजेपी का नाम लेके वो पायलट को डोटासरा मैसेज देना चाह रहे हैं। तो इसको कैसे देखते हैं, क्या अब पार्टी में जो संगठन बनेंगे उसमें सिरे से किनारे किए जाएंगे पायलट के समर्थक रहे लोग, भले वे congress के साथ रहें या ना रहें?
देखिए, एक जानकारी आई है आज सुबह ही, मेरी बातचीत हो रही थी पूर्वी rajasthan के कुछ कार्यकर्ताओं से, congress के समर्थकों से। उसमें एक जानकारी आई कि पायलट के एक समर्थक विधायक हैं जो कभी उनका पूरा राजकाज देखा करते थे,
सर एक मिनट मैं आपको काटना चाहूंगा। एक इनपुट ये भी आया पहले कि rajasthan में कुछ दिनों पहले पुलिस की एक वो थी, उसमें अशोक गहलोत का बयान था कि अपराधी सरेंडर कर दें वरना नेस्तानबूद कर देंगे। तो ऐसा राजनीतिक एंगल से उसे देखा जा रहा है कि गहलोत ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि जो भी पायलट गुट में है वो सरेंडर कर दें, अन्यथा राजनीतिक भविष्य यहां नहीं है।
उनको उनका नेस्त नाबूद कर देंगे। वो अपराधी और उनके समर्थकों को मुझे लगता है कि एक नजरिए से देखा जाना ठीक नहीं है। गहलोत का जो बयान था वो उस वक्त था जब वहां पर एनकाउंटर हुआ उत्तर प्रदेश में, और योगी का जिस तरह से कद बढ़ता दिख रहा था तो उससे लग रहा था कि जो सॉफ्ट वो दिखते हैं या लो एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है उसको लेकर के उन्होंने वो बयान देने की कोशिश की। हालांकि सीधे तौर पर उन्होंने ये नहीं कहा कि मिट्टी में मिला देंगे जो योगी ने कहा, उन्होंने एक नया शब्द इस्तेमाल किया नेस्तनाबूद करने का।
जी।
ये वैसा ही शब्द है जो सॉफ्ट हिंदुत्व की बात करते हैं।
जी।
कट्टर हिंदुत्व, हिंदुत्व की बात बीजेपी करती है और congress भी सॉफ्ट हिंदुत्व की बात करती है।
पायलट गुट के लोगों में चर्चा का विषय है कि ये सीधा सा इशारा है पायलट गुट में, जैसे आप पूर्वी rajasthan के एक नेता की बात कर रहे थे।
अब उनको लगता है कि हो सकता है, लेकिन वहां पर एक ऐसे व्यक्ति को बुला करके जिसने पिछली बार बड़ी बड़े वोट लिए, congress के उम्मीदवार वो नहीं थे, उनको बुला करके बाकायदा ये कहा जा रहा है कि पार्टी के महासचिव ने ये बात कही, जो प्रभारी महासचिव rajasthan के रंधावा, उन्होंने कहा कि पायलट के समर्थक किसी भी सूरत में नहीं जीतने चाहिए और उसको लेकर के आप तैयारी कीजिए। यानी स्पष्ट तौर पर रंधावा भी उसमें पार्टी बन गए, या रंधावा ने भी ये मान लिया है कि पायलट अब अपना रास्ता दूसरा लेंगे और उसमें हो सकता है कि पायलट के समर्थक जो विधायक हैं उनके साथ चले जाएं। पूर्वी rajasthan की जब बात आई तो एक बात और याद आई कि ज्यादातर विधायकों को वन टू वन जो बैठक चल रही है, फीडबैक लिया जा रहा है, उसमें उनको डाउन साइज करने की कोशिश हो रही है। उनको ये बताया जा रहा है कि सर्वे में आपकी रिपोर्ट ठीक नहीं है, आप ठीक करिए, घर घर जाइए, है ना, घर घर हो लीजिए। यानी एक मैसेज तीनों की तरफ से ये दिया जाता है, कभी मुख्यमंत्री देते हैं, कभी पार्टी अध्यक्ष देते हैं, कभी प्रभारी महासचिव देते हैं कि आपकी स्थिति कमजोर है, आपकी टिकट काटी जा सकती है, यानी वो सरेंडर कर दें, वो अपने आप को पूरी तरह से नतमस्तक हो जाएं कि साहब टिकट मत काटिए मेरी। तो इस तरह के संदेश दिए जा रहे हैं। लेकिन एक विधायक को जब ये कहा गया कि आपकी क्या स्थिति है, उन्होंने कहा मेरी स्थिति से मुझे कोई ज्यादा वो नहीं है, मतलब क्योंकि मैंने फैसला कर लिया कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। तो चुनाव नहीं लड़ने की बात के बाद में तीनों की तरफ से जो रिएक्शन था वो देखने वाला था कि आपकी स्थिति तो बहुत मजबूत है, आप ऐसा क्यों फैसला कर रहे हैं? उन्होंने कहा फैसला मैंने किया कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, मैं पार्टी की सेवा करूंगा।
जी।
अब पार्टी की सेवा वो किस तरह से करेंगे उसको लेकर के चिंता अब congress में हो गई है, क्योंकि उसके बाद जो दूसरे विधायक बुलाए गए उनके उनसे सटी हुई सीट के, उन्होंने भी ये कह दिया कि फला सीट का एमएलए अगर चुनाव नहीं लड़ता है तो आप हमारे जिले से एक भी सीट को मत मान करके चलिए।
जी।
हालांकि ये उनको कहा गया है कि उनको समझाया जाएगा, ये कहा जाएगा, और ये बात उनको भी कही गई कि आपसे अलग से बात करेंगे, तो उन्होंने कहा कि अलग से बात कब करेंगे? आप सवा चार साल से मुझे लगातार ये कह रहे हैं कि हम अलग से बैठ करके बात करेंगे। सवा चार साल में कभी एहसास आपने नहीं होने दिया कि सरकार हमारी है या नहीं है, कामकाज के लिहाज से मैं कभी महसूस नहीं हुआ। विपक्ष में एमएलए थे तब तो ये तर्क होता था कि सरकार विपक्ष की इसलिए हमारे काम नहीं होते। सर सत्ता पक्ष में होते हुए भी अगर काम नहीं हो रहे हैं और अब आप सवा चार साल बाद में कह रहे हैं कि अलग से बैठ करके बात करेंगे, तो मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं पार्टी की सेवा करूंगा। और वो जो सेवा शब्द है वो इन्वाइटेड कोमा में था या सहज भाव से था, उसी को लेकर के उसी को डिकोड करने में लगी हुई है पार्टी। ये तीसरे एमएलए हैं congress के जिन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार किया है।
इससे पहले हेमाराम मना कर
हेमाराम हेमाराम चौधरी मना कर चुके पश्चिमी rajasthan से, हाड़ौती से भरत सिंह ने स्पष्ट कर दिया, भरत सिंह आए ही नहीं, वन टू वन जो बैठक हो रही है उसमें भरत सिंह ने अपने आप को दूर कर लिया। इसी तरह से अब पूर्वी rajasthan से ये, तो ये आप देखिए कि संकेत किस तरह के आ रहे हैं। हालांकि पायलट को लेकर के अगर पायलट तीसरी पार्टी की तरफ जाते हैं, तीसरा मोर्चा बनाते हैं या congress में रहते हैं, उसको लेकर के कई तरह की चर्चाएं हैं। congress का एक धड़ा खासतौर पर आचार्य प्रमोद कृष्ण कृष्णन जैसे नेता कतई नहीं चाहते कि पायलट छोड़ करके जाए। ये मैसेज भी ऊपर दिया गया है कि अगर पायलट छोड़ करके जाएंगे तो 25 सितंबर जैसी घटनाएं लगातार होंगी, आपको गहलोत पहले से नहीं काटते अब आगे और नहीं काटेंगे, इस तरह के संदेश भी दिए जा रहे हैं। लेकिन पायलट को लेकर के जो अब समीकरण बनते दिख रहे हैं उससे गहलोत खेमा, खासतौर पर congress के खेमे को ये लग रहा है, गहलोत के खेमे को, कि अगर पायलट अलग पार्टी बना लेते हैं तो उनकी जीत आसान होगी, वो बिल्कुल निश्चित भाव से है। जीत इस लिहाज से भी नहीं कि सीटें कितनी जीतेगी, वो ये साबित कर देंगे कि वो अजेय है, congress की राजनीति में उनको कोई नहीं हरा सकता। पहले मदेरना उनको नहीं हरा पाए, पहले मिर्धा उनको नहीं हरा पाए, पहले नटवर सिंह उनको हरा नहीं पाए, राम सिंह बिश्नोई नहीं हरा पाए, हरदेव जोशी नहीं हरा पाए, सीपी जोशी नहीं हरा पाए, नवल किशोर शर्मा नहीं हरा पाए।
मिर्धा बिल्कुल ठीक। सीपी जोशी
तो अब अगर पायलट भी चले जाते हैं तो गहलोत का जो अजय वाली स्थिति है वो अपने आप को साबित कर सकेंगे और आगे की जो राजनीति होगी उसमें गहलोत के सामने किसी तरह का चैलेंज नहीं होगा, इस लिहाज से वो जीत मान रहे हैं। दूसरा, उनको यह भी लगता है कि पायलट का जो वोट है वो बीजेपी की तरफ शिफ्ट होने के बजाय अगर तीसरे रास्ते पर जाता है तो congress के लिए स्थिति और जो ज्यादा बेहतर होगी। उसको लेकर बीजेपी में भी बेचैनी है, congress में बेचैनी है और सबकी निगाहें इस पर है कि क्या वो आम आदमी पार्टी में जाएंगे। अगर आम आदमी पार्टी का रास्ता वो अख्तियार करते हैं तो फिर दोनों पार्टियों की चिंता और बढ़ जाती है, क्योंकि उससे आम आदमी पार्टी और मजबूत होती है। आप अगर गौर करेंगे प्रदीप जी तो आपको अच्छी तरह से दिखेगा कि पिछले कुछ दिनों से आम आदमी पार्टी जो लगातार यहां पर एक्टिवेट थी उसने अपनी रफ्तार धीमी कर दी है, यानी उसे भी उम्मीद, भरोसा है कि आने वाले वक्त में कुछ चीजें बदलने वाली है।
मूव उस उनके पक्ष में कुछ हो सकता है।
जी।
Rajasthan के खास राजनीतिक पहलुओं और खबरों से रूबरू होने के लिए सब्सक्राइब करें thinQ360 को और नोटिफिकेशन बेल आइकन भी प्रेस करें। धन्यवाद।